आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप अपने इंस्टाग्राम के अकाउंट को लॉगिन और लॉगआउट कैसे कर सकते हैं। तो इस वीडियो को बिना स्किप किए हुए स्टेप बाय स्टेप फॉलो कर ले और अभी तक तो आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो आगे बढ़ने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो चलिए शुरू करते हैं आज का अपना ये वीडियो। तो सबसे पहले हमें अपने इंस्टाग्राम पे आ जाना है। यहाँ पे आने के बाद हमें कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल रहा है। सो देख सकते हैं अभी मेरा जो अकाउंट है वो लॉगिन है। तो सबसे पहले हम लॉग आउट करना सीखेंगे, उसके बाद लॉगिन करना। तो लॉग आउट करने के लिए हमें नीचे की तरफ अपने प्रोफाइल वाले आइकन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें ऊपर की तरफ थ्री लाइन के ऑप्शन पे क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है, आप देख सकते हैं सेटिंग एंड प्राइवेसी, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद हमें ऊपर की तरफ स्क्रॉल करना है और नीचे आ जाना है। नीचे आने के बाद देख सकते हैं यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है लॉग आउट का, तो हमें इस पर क्लिक करना है। लॉग आउट पे क्लिक करने के बाद हमें फिर से लॉग आउट पे क्लिक कर लेना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो अकाउंट है वो लॉग आउट हो चुका है, लेकिन अभी भी इंस्टाग्राम से रिमूव नहीं हुआ है। तो अगर आप चाहते हैं अपने अकाउंट को इंस्टाग्राम से रिमूव करना यानी कि हटा देना, तो उसके लिए हमें ऊपर की तरफ देख सकते हैं यहाँ पे एक ऑप्शन मिला है सेटिंग्स का, तो हमें इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमें एक ऑप्शन मिल रहा है रिमूव प्रोफाइल, तो हमें इस पर क्लिक करना है। रिमूव प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद हमें नीचे की तरफ रिमूव का ऑप्शन मिल रहा है, तो यहाँ से रिमूव कर देना है। तो देख सकते हैं आप यहाँ पे प्रॉपर तरीके से लॉग आउट हो चुका है। अब हमें अपने अकाउंट को लॉगिन करना है। लॉगिन करने के लिए हमें क्या करना होगा, देख सकते हैं यहाँ पे हमें तीन ऑप्शन देखने को मिल रहा है। पहला यूज़र नेम, दूसरा ईमेल और तीसरा फ़ोन नंबर। तो आप या तो फिर यूज़र नेम डाल लें या फिर ईमेल या फिर फ़ोन नंबर। तो मैं यहाँ पे यूज़र नेम को डाल रही हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपने यूज़र नेम को डाल दिया है। अब हमें नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिल रहा है पासवर्ड का, तो हमें यहाँ पे अपने पासवर्ड को डाल देना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैंने अपने पासवर्ड को डाल दिया है। अब हमें नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिला है लॉगिन का, तो हमें इस पर क्लिक करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पे मेरा जो अकाउंट है वो लॉगिन हो चुका है। सो I hope कि आपको इस छोटी सी जानकारी अच्छी लगी हो। अगर अच्छी लगी हो तो जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक भी करें और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you for watching my video.